Good morning children, welcome to the Sun Public School online classes. So today we will read about our GK book chapter 10 page number 15 place to grow यानी बढ़ने की जगह। जैसा कि आपको चैप्टर में को देखकर ही पता चल गया होगा कि आज हम किस चीज़ से रिलेटेड रीडिंग करने वाले हैं। यस, आज हम प्लांट्स के से रिलेटेड रीडिंग करने वाले हैं कि किस प्रकार के प्लांट्स को कहाँ उगाया जाता है, जिस जगह उन्हें उगाया जाता है, जिस जगह वह बढ़ते हैं, उस जगह को हम क्या कहते हैं। So let start our chapter. Find out the name of places where the given types of tree are grow, यानी हमें उन जगह को फाइंड करना है, ढूंढना है जहाँ पर टाइप्स ऑफ ट्रीज यानी किस प्रकार के पेड़ आर ग्रो उग, उगते हैं या बड़े होते हैं। You may take help from the reference box. हमें हम इस रेफरेंस बॉक्स की मदद से, इसकी हेल्प से हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है कि किस जगह पर किस प्रकार के पेड़ पौधे उगते हैं, उस जगह को क्या कहते हैं। सो लेट स्टार्ट. फर्स्ट वाला जो पॉइंट है यहाँ पर वो दिया गया है a large piece of land, यानी भूमि का एक बड़ा टुकड़ा, in which hundreds of tea bushes are grow, जहाँ पर सैकड़ों टी बशेस यानी सैकड़ों टी की जो झाड़ियाँ हैं वो उगाई जाती हैं, तो उस जगह को क्या कहते हैं? तो आप लोग सोचिए, आपको पता है कि जहाँ पर टी की झाड़ियाँ उगाई जाती है उस जगह को क्या कहते हैं? उस जगह को कहते हैं प्लांटेशन। यस, प्लांटेशन उस जगह को कहते हैं। हमने यहाँ पर रेफरेंस बॉक्स की हेल्प से इस आंसर को फाइंड आउट किया है कि जहाँ पर पेड़ की झाड़ियाँ, सॉरी टी की झाड़ियाँ उगाई जाती है, टी प्लांट्स की झाड़ियाँ जहाँ पर उगाई जाती है, उस भूमि के टुकड़े को, उस ज़मीन के टुकड़े को कहते हैं प्लांटेशन। प्लांटेशन मतलब एक ऐसी जगह होती है जहाँ पेड़ उगा उगते हैं, जहाँ हम पेड़ उगाते हैं, या बगीचा या बाग भी हम उसे कह सकते हैं। देन हमारा सेकंड वाला पॉइंट है a place where plants are grow and sold, यानी एक ऐसा स्थान, एक ऐसा प्लेस जहाँ पर पौधे उगाए जाते हैं और साथ में उन्हें बेचे भी जाते हैं। आपने देखा होगा कि पौधों को बेचते हैं और जब हम उन्हें खरीद के लाते हैं तो हम उन्हें अपने घरों में शौक से उन्हें उगाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का शौक होता है बगीचे लगाने का, अपने घरों के बाहर गार्डन में गार्डनिंग करने का, पेड़ पौधे लगाने का शौक रहता है लोगों को, तो वो उसके लिए पौधों को खरीद कर लाते हैं और उन्हें अपने बागीचे में या अपने घरों में जहाँ भी उन्हें जगह मिलती है सूटेबल पेड़ पौधों के लिए, वहाँ पर उन्हें वह उगाते हैं। तो ऐसी जगह को क्या कहते हैं जहाँ पर पेड़ पौधे उगाए जाते हैं और उन्हें बेचे, यानी उन्हें सोल्ड यानी उन्हें बेचा भी जाता है।
यस, उन्हें कहते हैं नर्सरी, जो कि आप लोगों ने सुना भी होगा और देखा भी होगा, जहाँ आपने देखा होगा बहुत सारे पौधे वहाँ पर, जो छोटे-छोटे पौधे रहते हैं उन्हें उगाए जाते हैं और उन्हें वहीं से बेचा भी जाता है। यस, उन्हें हम कहते हैं नर्सरी। Then third वाला है ए पीस ऑफ लैंड, यानी ज़मीन का टुकड़ा, वेयर जहाँ wheat and sugar cane are grow. Wheat means गेहूँ एंड शुगर केन मीन्स गन्ने, आर ग्रो यानी ज़मीन का एक ऐसा टुकड़ा, भूमि का एक ऐसा भाग जहाँ पर गेहूँ और गन्ने की खेती होती है, जहाँ पर गेहूँ और गन्ना उगाया जाता है। आप गेस कर सकते हो कि क्या कहते हैं उस जगह को जहाँ पर गेहूँ और गन्ना उगाया जाता है, तो उस जगह को कहा जाता है फील्ड। फील्ड मीन्स मैदान। यस, गेहूँ और गन्ने को जो है वो मैदान में उगाया जाता है। Then fourth वाला है a piece of land where grapes are grow, यानी एक भूमि का एक ऐसा भाग, जमीन का एक ऐसा टुकड़ा, वेयर ग्रेप्स आर ग्रो, जहाँ अंगूर उगाए जाते हैं। यस, अंगूर कहाँ उगाए जाते हैं आप में से किसी को पता है? अंगूर उगाए जाते हैं विनयार्ड। विनयार्ड मीन्स होते हैं विनयार्ड, विनयार्ड कहा जाता है अंगूर के बाग को, यानी जहाँ पर अंगूर उगाए जाते हैं उस चीज, उस जगह को कहा जाता है विनयार्ड। Then five वाला है a place in a garden, यानी गार्डन में एक ऐसी जगह वेयर जहाँ रोज आर ग्रो, जहाँ गुलाब उगाए जाते हैं, जहाँ गुलाब बढ़ते हैं, तो उस जगह को कहते हैं बेड। एक गार्डन होता है, उसमें एक जगह होती है जहाँ गुलाब को उगाया जाता है, तो उस जगह को कहा जाता है bed, B E D bed. Then six वाला है हमारा लास्ट पॉइंट जो है वो है a place where hundred of fruit trees are grow, यानी एक ऐसी जगह जहाँ सैकड़ों फ्रूट ट्रीज यानी फलों के पेड़ आर ग्रो उगते हैं या उगाए जाते हैं, उस जगह को कहते हैं ओर्चार्ड। ओर्चार्ड मीन्स होता है बगीचा, जिसको आप सबने देखा होगा, बाग बगीचा जहाँ बहुत सारे तरह तरह के फलों के पेड़ पौधे आपने देखे होंगे, अनार के, आम के, ये सारे जो पेड़ है वहाँ पर उगते हैं, उसको हम बोलते हैं बगीचा या बाग। यहाँ पर एक फैक्ट लिखा हुआ है, the place where orange tree are grow, यानी एक ऐसा स्थान जहाँ ऑरेंज ट्री यानी संतरे के जो पेड़ है वह उगते हैं, आर ग्रो बड़े होते हैं, is called a grove, उसे कहते हैं ग्रो। ग्रो मीन्स होता है ऑरेंज यानी संतरों के पेड़ का जो बागीचा होता है, जो स्थान होता है, उसे कहते हैं grove, G R O V E. तो आज हमने बहुत अच्छा एक नॉलेज आप लोगों को मिला है कि जिस जगह पर या कौन किस किस प्रकार के स्थानों पर गेहूँ के पौधे सॉरी गेहूँ के पौधे उगाए जाते हैं। शुगर केन यानी गन्ना उगाया जाता है, कहाँ पर ग्रेप्स ग्रो होते हैं, बड़े होते हैं रोज़ को कहाँ उगाया जाता है, फ्रूट ट्रीज़ को कहाँ उगाया जाता है। तो इन स्थानों के बारे में आप में से कुछ लोगों को तो इन बार कुछ स्टूडेंट्स को इन प्लेस के बारे में पता होगा, किसी को नहीं पता होगा, किसी ने तो इनको देखा भी होगा, क्योंकि हम सब एक ऐसी जगह से बिलोंग करते हैं जहाँ हम सभी ने खेत भी देखे हैं, बाग बगीचे भी देखे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी है। तो आप में से किसी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको इन सारे प्लेस के बारे में पता होगा और कोई ऐसे भी होंगे जिसने इन सब के बारे में ना तो सुना है ना देखा है। तो I hope आज का जो चैप्टर है इससे आपने कुछ सीखा है, बहुत अच्छा एक नॉलेज देने वाला ये चैप्टर है। तो आप इसे घर पर अच्छे से रीड करें और एक बार और इन चीज़ों को अच्छे से पढ़ें। तो हमारा जो इस, इसका रीडिंग हमने अभी कंप्लीट कर लिया है, इसका एक्टिविटी पार्ट हम हमारे नेक्स्ट वर्क में इसको फिल करेंगे, आपको इसे फिल अभी नहीं करना है। So thank you so much, take care.